इस ऊष्मा इंजन को हम दो भागों में वर्गीकृत करते हैं। एक है बाह्य दहन इंजन और दूसरा है आंतरिक दहन इंजन। जैसे कि नाम से ही हमको समझ में आ रहा है कि बाह्य दहन इंजन में जो ईंधन होता है उसका दहन बाहर होता है इंजन के, जबकि आंतरिक दहन इंजन में जो ईंधन का दहन होता है या जलाया जाता है वो इंजन के अंदर ही होता है। बाह्य दहन इंजन का उदाहरण है भाप इंजन, जिसके बारे में हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। इस भाप इंजन में जो ईंधन है वो बाहर जलाया जाता था, जैसे कि हमने लोकोमोटिव ट्रेन के इंजन के बारे में पढ़ा था, जिसमें कि कोयले को बाहर जलाया जाता था और एक बॉयलर के अंदर पानी भरा होता था, यानी कि कार्यकारी पदार्थ था पानी, जिसको हम बाहर जल रहे कोयले की सहायता से ऊष्मा देते थे और यही पानी भाप बनकर आगे ट्रेन को चलाने का कार्य करता था। बाह्य दहन इंजन में जो दहन कक्ष है वो बाहर होने के कारण इस इंजन का आकार बढ़ जाता था, साथ ही इंजन भारी भी हो जाता था और दहन कक्ष बाहर होने के कारण जो ऊष्मा उत्पन्न होती थी वो सीधे बॉयलर तक नहीं पहुंच पाती थी, बल्कि किन्हीं अन्य ऊर्जाओं के रूप में परिवर्तित हो जाती थी। और यही कारण है कि बाह्य दहन इंजन में आवाज़ भी बहुत अधिक निकलता है, साथ-साथ धुआं भी निकलता है और इसी कारण ही इस बाह्य दहन इंजन की दक्षता कम हो जाती है। जब ईंधन का दहन किसी बाह्य कक्ष में हो रहा है तो इसमें से निकलने वाली ऊष्मा को बॉयलर तक पहुंचने में समय लगता है और इसीलिए बाह्य दहन इंजन को प्रारंभ करने में भी समय लगता है। और इन्हीं सभी कमियों को दूर करने के लिए आंतरिक दहन इंजन का निर्माण किया गया। आंतरिक दहन इंजन में ईंधन का दहन उस इंजन के अंदर ही होता है, जिससे कि इस ईंधन का आकार छोटा हो जाता है, साथ-साथ इसकी दक्षता बाह्य दहन इंजन की तुलना में बढ़ जाती है और ईंधन का दहन इंजन के अंदर होने के कारण इसकी दक्षता भी बढ़ जाती है। अब ये जो आंतरिक दहन इंजन है इसको भी हम दो भाग में बांट देते हैं। ये जो आंतरिक दहन इंजन है ये भी दो प्रकार के होते हैं, एक ऑटो इंजन जिसको हम पेट्रोल इंजन भी कहते हैं और दूसरा है डीजल इंजन। ये जो ऑटो इंजन है एक्चुअली इसके अंदर उपयुक्त होने वाला ईंधन पेट्रोल है, इसीलिए इसका नाम पेट्रोल इंजन रखा गया है। पर इसे ऑटो इंजन क्यों कहते हैं? क्योंकि इसे वैज्ञानिक ऑटो ने बनाया था। इस ऑटो इंजन में यानी कि पेट्रोल इंजन में टू परसेंट पेट्रोल का वाष्प होता है और 98 परसेंट वायु। इसके मिक्सचर से बने ईंधन से ही ये इंजन कार्य करता है। इस ऑटो इंजन का आकार इस भाप इंजन की तुलना में छोटा होता है। ये जल्दी चालू हो जाता है। इसकी दक्षता भाप इंजन से यानी कि बाह्य दहन इंजन से अधिक होती है, जो कि 47 परसेंट है और ये धुआँ रहित होता है। इस इंजन का आकार छोटा होता है, इसलिए हम इसे कार, स्कूटर और वायुयान में इस्तेमाल करते हैं। क्योंकि पेट्रोल की कीमत अधिक होती है, इसलिए ये इंजन इस्तेमाल करने में हमें ज़्यादा खर्चीला लगता है। साथ ही यदि स्पार्क प्लग खराब हो जाए तो ये इंजन भी बंद हो जाता है। साथ ही इस पेट्रोल इंजन में पेट्रोल का वाष्प इस्तेमाल किया जाता है, जिसके कारण विस्फोट का खतरा भी बना रहता है। दूसरे प्रकार का इंजन है डीजल इंजन, जिसे बनाया था वैज्ञानिक डीजल ने। और यहाँ पर नाम से ही समझ में आ रहा है कि यहाँ पर जो ईंधन इस्तेमाल किया जाता है वो डीजल इस्तेमाल किया जाता है। यह इंजन भी भाप इंजन की तुलना में आकार में छोटा होता है। इसकी दक्षता ना ही भाप इंजन बल्कि पेट्रोल इंजन से भी अधिक होती है। डीजल इंजन में कच्चा तेल ईंधन के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। इसका मतलब यह इंजन इस्तेमाल कर, करने में किफ़ायती होता है, क्योंकि यहाँ पर ईंधन कम इस्तेमाल होता है। इस इंजन की दक्षता 54 परसेंट होती है, जो कि भाप इंजन और पेट्रोल इंजन दोनों से अधिक है। लेकिन इस इंजन को कुछ इस तरह से बनाया जाता है कि इसका सिलेंडर अधिक दाब को सहन कर सके, इसलिए इस इंजन को बनाने में प्रारंभिक लागत अधिक लगता है और इसीलिए प्रारंभ में इस इंजन के निर्माण में खर्च अधिक हो जाता है। और यूँ कहें तो हम डीजल इंजन को यदि पेट्रोल का इंजन से कंपेयर करें तो वो महँगा होता है। और यही कारण है कि जब आप आ, किसी कंपनी की सेम मॉडल की दो अलग-अलग गाड़ियाँ लें, जिसमें कि एक में पेट्रोल इंजन हो और एक में डीजल इंजन, तो जो पेट्रोल इंजन वाली गाड़ी है वो हमको सस्ती पड़ती है यदि हम उसको डीजल इंजन वाली गाड़ी से कंपेयर करें। लेकिन जब हम इस्तेमाल करते हैं तो पेट्रोल इंजन वाली गाड़ी हमको खर्चीली लगती है इस डीजल इंजन वाली गाड़ी की तुलना में। वो इसलिए, पहला तो पेट्रोल का दाम डीजल की तुलना में अधिक है, दूसरा पेट्रोल इंजन की दक्षता डीजल इंजन की तुलना में कम थी, तो वो ज़्यादा ईंधन मांगेगा यानी कि ज़्यादा पेट्रोल, तो वो खर्चीली हो जाएगी। और वहीं डीजल इंजन की दक्षता अधिक थी, इसका मतलब वहाँ पर कम डीजल इस्तेमाल होगा और वो हमारे लिए किफ़ायती रहेगा। साथ ही कभी एक्सीडेंट होता है तो जो पेट्रोल इंजन वाली गाड़ी है उसमें आसानी से विस्फोट हो जाता है यदि हम डीजल इंजन वाली गाड़ी से तुलना करें तो। ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम से हमने देखा कि किस प्रकार एक ऊर्जा दूसरे ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो सकती है। इसके उदाहरण भी हमने देखे, जैसे कि एक पत्थर ऊंचाई पर रखा हो तो उसमें स्थितिज ऊर्जा होती है और वो जब गिरता है तो उसकी स्थितिज ऊर्जा उसकी गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट हो जाती है। साथ ही हमने ये भी जाना कि जब हम दो वस्तुओं को एक दूसरे के कांटेक्ट में लाकर रखते हैं और यदि वे एक दूसरे से ऊष्मा एक्सचेंज करने में समर्थ हों और उसमें एक का ताप अधिक हो और दूसरे का कम हो, तो ऊष्मा हमेशा उच्च ताप वाली वस्तु से निम्न ताप वाली वस्तु की ओर प्रवाहित होती है। ऐसे ही हमारे पास कई और उदाहरण हैं। मान लीजिए एक कंटेनर है जिसको दो भागों में बांट दिया गया है और उसमें दोनों भागों में अलग-अलग गैस रखे हुए हैं और उस ब-, विभाजित करने वाले भाग को यदि हटाया जाए तो क्या होगा। वैसे ही यदि एक बलून में हवा भरी हो और उस बलून को छोड़ दिया जाए तो क्या होगा। जब आप गर्म चाय, दूध या पानी लाते हैं और टेबल पर रखकर भूल जाते हैं, काम में बिजी हो जाते हैं, और जब आप उस, अ, चाय को या दूध को या पानी को वापस पीने जाते हैं तो क्या होता है। ये जो तीन उदाहरण मैंने अलग-अलग दिए उसमें आगे की प्रक्रिया क्या होगी इसका आंसर आप आसानी से दे सकते हैं आपके प्रैक्टिकल नॉलेज से। जैसे कि एक कंटेनर में जो दो अलग-अलग प्रकार की गैस डिवाइड होके भरी हुई थी, यदि विभाजन को हटा दिया जाए तो गैस आपस में मिक्स हो जाएगी। ऐसा ही होता है जब हम परफ्यूम की बॉटल को खोलते हैं तो पूरी सुगंध जो है उसकी खुशबू वो पूरे कमरे में भर जाती है। यदि एक, अ, हवा से भरा हुआ बलून को हम सीधे छोड़ देते हैं तो उसमें से गैस अपने आप बलून से बाहर निकल जाती है। वैसे ही गर्म चाय, दूध या पानी को लाकर हम भूल जाते हैं तो थोड़ी देर बाद उसमें से ऊष्मा बाहर निकलकर वातावरण में चली जाती है और चाय ठंडी हो जाती है। तो ये सारे क्वेश्चंस के आंसर आपके पास अवेलेबल थे क्योंकि आपने इनको एक्सपीरियंस किया था। मैं ये कहूँ कि क्या ये पॉसिबल है कि ठंडी वस्तु से ऊष्मा उच्च ताप वाली वस्तु की ओर प्रवाहित हो, या फिर मैं यूँ कहूँ कि एक गर्म चाय को लाकर मैं रख दूँ और वो और थोड़ी देर बाद गर्म हो जाए, क्या ये पॉसिबल है? या फिर वो जो बलून से हवा बाहर निकल गई है वो अपने आप ही उस बलून के अंदर घुस जाए, या फिर ये जो दोनों ही गैस कंटेनर में आपस में मिल गए थे वो वापस एक दूसरे से सेपरेट हो जाए, तो क्या ये वास्तव में पॉसिबल है?
इसका आंसर तो आप नहीं देंगे, क्योंकि जहाँ तक आपने प्रैक्टिकली देखा है आपने ऐसा कभी भी होते हुए नहीं देखा होगा। लेकिन जब हम इसको ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम के आधार पर समझें तो ये रिवर्स प्रोसेस भी पॉसिबल होने चाहिए, क्योंकि जब बैलून से हवा बाहर निकल जाती है और वापस भरी जाएगी, इसका मतलब क्या होगा कि उस बलून के अंदर भरे हुए वायु के गैस की आंतरिक ऊर्जा वही होगी। वैसे ही जो दो गैस आपस में सेपरेट होने के बाद मिक्स हो चुके थे, वापस सेपरेट करेंगे तो उनकी आंतरिक ऊर्जा वही होगी। तो जब आंतरिक ऊर्जा सेम है तो ये प्रोसेस पॉसिबल होना चाहिए, पर वास्तव में ऐसा नहीं होता। वैसे ही हम ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम के आधार पर ऊष्मा इंजन का निर्माण किए और ऊष्मा इंजन की दक्षता भी एक से अधिक नहीं हुई, जबकि ऊष्मागतिकी के प्रथम नियम के अनुसार यदि हम देखें तो जो ऊष्मा है वो कार्य में पूर्ण रूप से परिवर्तित की जा सकती है यदि उसके अंदर कार्यकारी पदार्थ चक्रीय रूप से कार्य कर रहा हो तो। लेकिन फिर भी इस ऊष्मीय इंजन की दक्षता एक से कम थी। इसका मतलब यह है कि ऊष्मागतिकी के इन नियमों में कुछ चीज़ मिसिंग है और वो मिसिंग चीज़ का आंसर करने के लिए ही ऊष्मागतिकी के दूसरे नियम को परिभाषित किया जाता है। ऊष्मागतिकी के दूसरे नियम के दोनों ही कथन एक्चुअली एक नेगेटिव स्टेटमेंट है, जो कि असंभव या फिर नहीं हो सकता, नहीं बनाया जा सकता, ऐसे शुरुआत होती है। और ये दोनों ही कथन दो अलग-अलग वैज्ञानिकों ने दिया था। क्लासियस के अनुसार ऐसी कोई भी स्वचालित मशीन बनाना असंभव है जो निम्न ताप वाली वस्तु से ऊष्मा को उच्च ताप वाली वस्तु में स्थानांतरित कर सके। और इसी नियम के अनुसार यदि हम देखें तो निम्न ताप वाली वस्तु से उच्च ताप वाली वस्तु में ऊष्मा का प्रवाह नहीं होता। वैसे ही निम्न विभव से उच्च विभव में भी धारा का प्रवाह नहीं होता। इसी प्रकार हम देखें तो कोई भी वस्तु अपने आप ही नीचे से ऊंचाई में नहीं पहुंच पाती। इन सभी प्रक्रियाओं में, इन सभी उदाहरणों में हम रिवर्स प्रोसेस भी करवा सकते हैं यदि बाह्य बल लगाया जाए। जैसे कि एक नीचे रखे हुए पत्थर को ऊपर पहुंचाना है तो हम बल लगाते हैं एक्सटर्नल और उसकी सहायता से वो पत्थर नीचे से ऊपर की ओर पहुंच जाता है। वैसे ही बाह्य बल लगाने पर भी धारा निम्न विभव से उच्च विभव की ओर प्रवाहित हो सकती है और वैसे ही ठंडी वस्तु से ऊष्मा गर्म वस्तु तक भी पहुंचाई जा सकती है और इसी के आधार पर ही तो रेफ्रिजरेटर का निर्माण किया गया।
ऊष्मागतिकी के दूसरे नियम को केल्विन प्लांक के कथन के द्वारा भी परिभाषित किया जाता है। इनके अनुसार ऐसे इंजन का निर्माण करना असंभव है जो कि किसी भी ऊष्मा स्रोत से ऊष्मा ले और चक्रीय रूप से कार्य करने के बाद उसे पूर्ण रूप से कार्य में परिवर्तित कर दे। इन दोनों नकारात्मक कथनों से ये सिद्ध होता है कि रिवर्स प्रक्रिया भी पॉसिबल है, लेकिन उसके लिए बाह्य बल लगाना आवश्यक होता है और इसी के आधार पर ही रेफ्रिजरेटर का निर्माण किया गया। रेफ्रिजरेटर भी एक ऐसी मशीन है, एक ऐसी युक्ति है जो कि निम्न ताप वाली वस्तु से ऊष्मा को अवशोषित करती है और उच्च ताप वाली वस्तु को स्थानांतरित कर देती है। यदि हम रेफ्रिजरेटर की संरचना को देखें तो इसमें एक निम्न ताप की वस्तु होती है और एक उच्च ताप की वस्तु होती है जिसका तापमान अधिक होता है पर नियत होता है, और साथ ही इसमें कार्यकारी पदार्थ होता है जो चक्रीय रूप से कार्य करता है। यह कार्यकारी पदार्थ ऊष्मा को ठंडी वस्तु से अवशोषित करता है और उसे उच्च ताप वाली वस्तु में स्थानांतरित करता है। पर इस प्रक्रिया में इस कार्यकारी पदार्थ पर कार्य किया जाता है। तो यदि इसको हम चित्र अनुसार देखें तो मान लीजिए ये एक ठंडी वस्तु है जो निम्न ताप पर स्थित है और ये उच्च ताप वाली वस्तु है जिसका ताप नियत रहेगा। अब इसके बीच में कार्यकारी पदार्थ है जो कि चक्रीय रूप से कार्य करेगा। रेफ्रिजरेटर के अंदर जो कार्यकारी पदार्थ होता है वो द्रव्य फ्रेऑन या फिर द्रव्य अमोनिया होती है। तो यहाँ पर ये कार्यकारी पदार्थ इस निम्न ताप वाली वस्तु से Q2 ऊष्मा को अवशोषित करता है। ऐसा करने के लिए इस कार्यकारी पदार्थ पर कार्य करवाया जाता है। माना कि W कार्य इस पर करवाया जा रहा है, इसके कारण यह कार्यकारी पदार्थ उच्च ताप को Q1 ऊष्मा दे रहा है। तो ऊर्जा संरक्षण के नियम से देखें Q2 minus Q1 बराबर होगा माइनस W। Minus चिन्ह इस बात का द्योतक है कि यहाँ पर कार्य पदार्थ के ऊपर करवाया जा रहा है और माइनस Q1 का मतलब है कि ऊष्मा दी जा रही है और हमने Q2 को धनात्मक लिया है, इसका मतलब ऊष्मा इस कार्यकारी पदार्थ के द्वारा ली जा रही है। तो यहाँ से हम देखें तो Q1 बराबर होगा Q2 plus W।
इस पूरी प्रक्रिया में जो कार्य करवाया जा रहा है इस कार्यकारी पदार्थ को, वो इलेक्ट्रिक मोटर की सहायता से करवाया जाता है। हम देखते हैं कि जब हम विद्युत ऊर्जा देते हैं तो वो मोटर की सहायता से ही ये कार्यकारी पदार्थ ठंडी वस्तु से ऊष्मा लेता है और ये गर्म वस्तु को देता है। अब आप बोलेंगे कि रेफ्रिजरेटर में गर्म वस्तु कौन सी है? तो आपने रेफ्रिजरेटर को ध्यान से देखा होगा, उसके पीछे वाला पोर्शन जहाँ पे आपको कुछ वायर्स या पाइप नज़र आते हैं, एक जाली सी बनी होती है, उस पोर्शन को हम छुएंगे तो वो गर्म लगता है। तो वास्तव में ये वातावरण ही इस रेफ्रिजरेटर के लिए उच्च ताप वाली वस्तु का कार्य करता है। और हम जानते हैं कि वातावरण को कितना भी ताप दिया जाए इस रेफ्रिजरेटर के माध्यम से तो इसका ताप बढ़ता नहीं है। हालांकि थोड़ा बहुत बढ़ता है, लेकिन हम एक आदर्श कंडीशन में मान के चले तो इसका ताप एक नियत ही बना हुआ रहता है। और जो वस्तु फ्रिज के अंदर रखी हुई है और वो ठंडी होते जाती है। जिस प्रकार हम ऊष्मा इंजन की दक्षता ज्ञात करते थे, वैसे ही रेफ्रिजरेटर में हम कोफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस यानी कि कार्य गुणांक ज्ञात करते हैं। और किसी भी रेफ्रिजरेटर का कार्य गुणांक कार्यकारी पदार्थ द्वारा निम्न ताप से ली गई ऊष्मा और कार्यकारी पदार्थ पर किए गए कार्य का अनुपात होता है। तो हम यहाँ लिखेंगे बीटा बराबर Q2 two upon W, क्योंकि यहाँ पर Q2 इस निम्न ताप से ली गई ऊष्मा थी और W इस कार्यकारी पदार्थ पर किया गया कार्य। चूँकि W का मान Q1 one minus Q two है, इसीलिए बीटा बराबर होगा Q2 upon Q1 minus Q2। इससे पहले हम जब कार्नो चक्र में गणितीय कैलकुलेशन कर रहे थे तो हमने देखा था Q1 upon Q2 के जगह हम T1 upon T2 लिख सकते हैं, मतलब ऊष्मा को हम ताप के रूप में भी दर्शा सकते हैं। तो यहाँ पर हम लिखेंगे Q1 upon Q2 बराबर T1 upon T2। अब इन दोनों पक्षों में एक घटाने पर हमें मिलेगा Q1 upon Q2 minus one बराबर T1 upon T2 minus one. बस इसको हम सरल करते जा रहे हैं, एलसीएम लेंगे तो यहाँ हो जाएगा Q1 one minus Q two upon Q two equal to T one minus T two upon T two. अगर मैं इन दोनों पक्षों का व्युत्क्रम करूं तो ये होगा Q2 upon Q one minus Q two बराबर T two upon T one minus T two. जहां हम देखें बीटा बराबर होता है T two upon T one minus T two और ये Q two upon Q one minus Q two ये तो कार्य गुणांक के बराबर होता है। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं बीटा बराबर T two upon T one minus T two.
और यही किसी भी रेफ्रिजरेटर प्रशीतक के कार्य गुणांक का सूत्र होता है। और इस सूत्र से ये स्पष्ट है कि जैसे जैसे पदार्थ का तापमान कम होता जाएगा, मतलब ठंडी वस्तु और ठंडी होते जाएगी, उस कंडीशन में रेफ्रिजरेटर को कार्य करवाना उतना ही मुश्किल होते जाता है। अब यूँ कहें कि इस वस्तु का ताप शून्य हो जाए, यानी कि वस्तु परम ताप में पहुँच जाए, उस समय ये कार्य गुणांक भी शून्य हो जाएगा। और यूँ कह सकते हैं हम लोग कि ऐसा रेफ्रिजरेटर बनाना असंभव है जिसमें कि वस्तु के तापमान को परम शून्य तक पहुंचाया जा सके। अब हम रेफ्रिजरेटर के कार्य गुणांक और ऊष्मा इंजन की दक्षता में संबंध ज्ञात करेंगे। हम जानते हैं कार्य गुणांक बीटा बराबर Q2 two upon Q one minus Q two और यहाँ पर हम न्यूमरेटर और डिनोमिनेटर में यदि Q1 से भाग दे दें तो हमें मिलेगा बीटा बराबर Q2 upon Q1 upon one minus Q two upon Q one. जैसा कि हमने दक्षता के सूत्र में देखा था, ईटा बराबर होता है one minus Q two upon Q one. तो यहाँ से हम देखें तो Q2 two upon Q one बराबर होगा वन माइनस ईटा। अब ये दोनों ही मान को हम बीटा के फॉर्मूले में रखते हैं तो बीटा बराबर मिलेगा one minus eta upon eta, और यही है कार्य गुणांक और दक्षता में संबंध। ये संबंध हमने इसलिए स्थापित किया क्योंकि ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट संबंध है जिसके आधार पर कुछ आंकिक प्रश्न भी हमको देखने को मिलते हैं।
माइनस सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस तथा 127 डिग्री सेल्सियस पर कार्य करने वाले प्रशीतित्र के कार्य गुणांक की गणना कीजिए। इस प्रश्न के अनुसार T2 बराबर माइनस सेवेंटी थ्री डिग्री सेल्सियस है, जिसको केल्विन में कन्वर्ट करने पर हमें मिलेगा 200 केल्विन, और T1 बराबर 120 डिग्री सेल्सियस है, जिसे केल्विन में कन्वर्ट करने पर मिलेगा 400 केल्विन। प्रशीतित्र की दक्षता बीटा बराबर होती है T2 two upon T one minus T two. यहाँ पर मान रखने पर हमें मिलेगा 200 अपॉन 400 माइनस टू हंड्रेड, यानी कि 200 अपॉन 200, जिससे कि प्रशीतित्र की दक्षता बीटा बराबर होगी 1।